Very very good morning to all of you. तो डियर स्टूडेंट, अब आपके पास में business statistics है semester 4 में, तो business statistics को आप किस तरीके से मैनेज करेंगे। और बहुत सारे बच्चों की क्वारी है कि sir business statistics business maths से कंपेयर करके देख रहे हैं कि सर किस तरीके का सब्जेक्ट है। सबसे पहली बात तो बच्चे ये है कि बिजनेस मैथ्स एक बिल्कुल अलग सब्जेक्ट है और business statistics बिल्कुल अलग सब्जेक्ट है, इन दोनों के बीच में कोई कंपेरिजन नहीं है। लेकिन आ, आप जो मुझसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं वो इस चीज़ से रिलेटेड पूछ रहे हैं कि सर बिजनेस मैथ्स को मैनेज करने में जो प्रॉब्लम आई थी और business statistics को जो हम मैनेज करेंगे तो उस चीज़ों में क्या सिमिलैरिटीज़ है या क्या किस प्रकार से अलग है। तो सबसे पहले business statistics बिजनेस मैथ्स से कंपेरेटिवली ईजी है, आसान है। बिजनेस मैथ्स में एक पल के लिए वो स्टूडेंट जो अपने आप में ये सोच के बैठा था कि उनका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं है तो बिजनेस मैथ्स में कहीं ना कहीं वो थोड़ा-थोड़ा कैलकुलेशन में वो थोड़ा सा स्लो था, बट business statistics में कैलकुलेशन नाम की कोई चीज़ ही नहीं है, सिर्फ दो ही चीज़ है यहाँ पर, एक तो आपको जोड़ना है, दूसरा आपको डिवाइड करना है। कोई तीसरा कैलकुलेशन है ही नहीं, कोई पावर की वैल्यू सॉल्व करनी ही नहीं है आपको, कोई पावर को आपको उतारना ही नहीं है, तो सिर्फ जोड़ना और डिवाइड करना है, जो इसके लिए आपके पास में कैलकुलेटर होगा वो वही वो काम करेगा। तो यहाँ पर तो मैथ्स बैकग्राउंड का होना और मैथ्स बैकग्राउंड का ना होना दोनों बराबर है, क्योंकि सबके लिए ये उसके कंपेरेटिवली एक आसान टॉपिक है। दूसरी बात, अब दूसरा क्वेश्चन है कि सर syllabus को कितने टाइम में हम इसके कवर कर सकते हैं। तो सर जहां कुछ फायदे हैं वहां कुछ नुकसान भी है। बिजनेस मैथ्स का जो आपका syllabus थर्ड सेमेस्टर में जो आप लोग, अ, पढ़ करके आए हैं उसको आप 2 से मल्टीप्लाई कर दीजिएगा, syllabus उसका डबल है business statistics के अंदर। ये बात बिल्कुल सही है। बिजनेस मैथ्स फिर भी आप एक महीने के अंदर आप मैनेज कर सकते थे वो बच्चे जिनका मैथ्स बैकग्राउंड है, लेकिन आप बिजनेस स्टैट्स को लास्ट के एक महीने के अंदर बिल्कुल भी मैनेज नहीं कर सकते, ये बात भी सच है, क्योंकि इसका syllabus उसके syllabus से काफी ज्यादा है। syllabus की अगर बात करते हैं तो आपके पास में, आ, मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी के अंदर आपके पास में सिर्फ प्रॉपर्टी ऑफ एवरेज नहीं है, आपको अर्थमेटिक मीन आपको निकालना पड़ेगा और मीडियन और मोड निकालना पड़ेगा। और यहाँ लिखने को तो सिर्फ syllabus में मीन लिखा हुआ है आपके syllabus में, मीडियन एंड मोड, लेकिन आपको ये भी पता होना चाहिए कि मीन में आपके तीन सीरीज हैं, इंडिविजुअल सीरीज, तीन मेथड आपके पास में रहेंगे, direct method, shortcut method, step deviation method, और फिर आपका डिस्क्रीट सीरीज में भी ये तीन मेथड रहेंगे। फिर आपका कंटिन्यूस सीरीज के अंदर भी ये तीन मेथड रहेंगे। कंटिन्यूस सीरीज के भी अपने टाइप्स हैं। कंटिन्यूस सीरीज में आपका लेस देन आ जाता है, मोर देन आ जाता है, मिड वैल्यू आ जाता है, इंक्लूसिव आ जाता है, आपका एक्सक्लूसिव आ जाता है। उसके अंदर भी अपने अपने तीन मेथड्स हैं आपके पास पे। तो सिर्फ ये मीन का टॉपिक मैंने बताया आपको कि मीन के टॉपिक में आपके पास में आप इंडिविजुअल सीरीज के अंदर तीन मेथड है, डिस्क्रीट सीरीज में तीन मेथड है, कंटिन्यूस सीरीज भी आपका पांच प्रकार का है और हर प्रकार में तीन मेथड है। तो आप देख रहे हैं syllabus क्या है, यहाँ तो सिर्फ मीन लिखा हुआ है बट उसके अंदर क्या है वो बात मैं आपको बता रहा हूँ। मीडियन के अंदर भी आपको ये तीन टाइप के series, individual, discrete and continuous series आपको फेस करना पड़ेगा। तो मीडियन भी एक बल्कि टॉपिक है। फिर मोड है, तो ये मीन मीडियन मोड सिर्फ लिख दिया यहाँ पर, कहानी खत्म नहीं हुई। उसके बाद मेजर ऑफ डिस्पर्जन, जिसमें कि आपको क्वार्टाइल डेविएशन समझना होगा, पहले आपको डेविएशन समझना होगा, मीन डेविएशन समझना होगा कि मीन कितना रिलायबल है, मीन कितना उस पर हम ट्रस्ट कर सकते हैं या नहीं कर सकते, उसको चेक करने के लिए आपको इसी से नेक्स्ट पढ़ाया जाएगा मीन डेविएशन। स्टैंडर्ड डेविएशन का टॉपिक अपने आप में एक बहुत बड़ा टॉपिक है।
वेरिएंस का टॉपिक है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएंस का टॉपिक है, और एग्जाम में क्वेश्चन आपको यहां से देखने को मिलेंगे। वो मीन में से क्वेश्चन आ जाएगा ठीक है, लेकिन वो पूरा बिजनेस स्टैट्स का मतलब मीन मीडियन मोड नहीं है। वहां से तो एक सवाल आपका आ जाएगा तीन चार नंबर का बस, और कहानी खत्म है। बाकी पेपर आपके कुछ इस तरीके से आएंगे। उसके बाद आपका सेम पे syllabus खत्म नहीं होता है। उसके बाद आपके पास में स्क्यूनेस, स्क्यूनेस के भी अपने अपने मेथड्स हैं, उसको भी कैलकुलेट करने का अपना एक तरीका है। कर्टिसिस तो बस छोटा टॉपिक लिखा हुआ है, अलग मेथड है। मैंने पहले बता दिया बच्चे आपका, जहां तक कि आपके पास में बिजनेस मैथ्स का आपको अगर आप इतने में दो यूनिट पढ़ लोगे जितना कि इसको पढ़ने में आपको एक यूनिट भी कवर नहीं होगा। तो एक syllabus इसका लेंथी है भाई, मैं आपको पहले बता देता हूँ, लेकिन बहुत आसान है, सही बच्चा इसको कर पाएगा। सर प्रोबेबिलिटी बहुत अपर लेवल की प्रोबेबिलिटी है और आपसे बहुत ज़्यादा हर चीज़, कुछ भी ऐसी चीज़ें आपसे नहीं छोड़ी गई हैं प्रोबेबिलिटी के अंदर, सब कवर करवा लिया भाई साहब। इसके बाद कोरिलेशन, कोरिलेशन के अंदर आपके पास में सिर्फ मीनिंग, टाइप्स एंड कोरिलेशन नहीं है, कोरिलेशन आपके पास में पियर्सन कोफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है, और उसके बाद आपके पास में रिग्रेशन हो गया, और estimation of properties of regression and coefficient of, और आपको कोरिलेशन तो लिख दिया, बट कार्ल पियर्सन है, स्पीयरमैन है, उसके भी अपने टॉपिक्स हैं, कार्ल पियर्सन के अपने मेथड हैं, अज्यूम्ड मीन मेथड्स हैं, तो अंदर बहुत सारे मेथड्स की वजह से syllabus आपका काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाता है। टाइम सीरीज है, इन सब के भी अपने अपने एक एक चीज़ के बहुत सारे मेथड्स हैं। Index number sir, index number में बहुत कुछ है आपके पास में, तो इस तरीके से आपके पास में जो है ये आपके पास में कुछ syllabus का पार्ट है। तो सर बिजनेस मैथ्स से कंपेयर कर रहे हैं तो कंपेरेटिवली ईजी है, करना आसान है, जिसका मैथ्स बैकग्राउंड नहीं है वो भी इजीली मैनेज कर लेगा, इसमें कोई कैलकुलेशन नहीं है। बात नंबर दो, syllabus के मामले में उससे डबल है, इसलिए आप इसको लास्ट मोमेंट पे पढ़ने के लिए बैठेंगे तो इतना सारा आपका रहेगा, पंचानवे से सौ वीडियो के आसपास रहेगा, तो वो आप इस चीज़ को जो है कवर नहीं कर पाएंगे। क्लियर है? तो इस तरीके से आपके पास में, अ, business statistics को लेकर के आप पूरी तरीके से आप अवेयर रहें और स्टार्टिंग से इसकी क्लासेस देखें, और वो आपके लिए काफ़ी बेटर रहने वाला है। तो ये syllabus मैंने इंट्रोड्यूस कर दिया बिजनेस स्टैट्स से रिलेटेड। और business maths and business stats में क्या रहता है, जैसे बिजनेस मैथ्स में डाउट्स ज़्यादा आते हैं ना बच्चों के, बट बिजनेस स्टैट्स में डाउट नहीं आता है, डाउट होता ही नहीं है इसमें बिजनेस स्टैट्स के अंदर। तो बिजनेस मैथ्स में जो डाउट्स होते हैं उसके लगभग लगभग पाँच से दो परसेंट ही डाउट्स इसमें रहेंगे रहेंगे। वो भी डाउट्स में के प्लस और माइनस में कहीं कहीं आपकी मिस्टेक होती है, तो क्योंकि बड़ा स्ट्रेट है, डायरेक्ट और ईजी है, इस वजह से डाउट्स की पॉसिबिलिटीज कम है। क्वेश्चन ज़्यादा वेरी जंप नहीं करेगा, जो पढ़ाया उसी से रिलेटेड क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, तो इसलिए डाउट्स की पॉसिबिलिटीज भी आपको कम रहेगा। तो मेन चीज़ें हैं कि बिजनेस स्टैट्स बिजनेस मैथ्स से ईजी है, और यहाँ पर आपका जिनका मैथ्स बैकग्राउंड है या मैथ्स बैकग्राउंड नहीं है, दोनों ही बराबर है, क्योंकि दोनों इजीली मैनेज कर सकते हैं। बस प्लस और डिवाइड करने का केस है, यहाँ पर कैलकुलेशन में कोई पावर, कोई इस इंडाइसिस, कोई जिस तरीके से आपको डिफरेंशिएशन, कुछ ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं करना है आपको। और दूसरी चीज़, वो भी प्लस और डिवाइड करने के लिए आपके पास में कैलकुलेटर है। बात करते हैं कंटेंट की, तो भैया इसका कंटेंट बिजनेस मैथ्स से कंटेंट से बिजनेस स्टैट्स कंटेंट डबल है। तो ये आपका मान के चलिए कि इसको तीन महीने में या चार महीने में कवर करना अपने आप में एक बहुत बड़ा चैलेंज है। एक साल के syllabus को चार महीने में कवर करना, वो चार महीने के, अब उस syllabus को अगर आप एक महीने तक लेके जाते हो तो भैया फिर राम भरोसे आप इस चीज़ को जो है छोड़ रहे हैं और फिर नहीं हो पाएगा, मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। और आप इस चीज़ को ज़रा आप ध्यान देखेंगे। आ, उसके बाद तीसरे नंबर पे अगर आप इसके बीच में कंपेयर कर रहे हैं डाउट्स के मामले में, तो डाउट्स बिजनेस स्टैट्स में बिजनेस मैथ्स से कंपेरेटिवली बहुत कम रहता है, क्योंकि बिजनेस स्टैट्स ईजी रहता है। मान के चलिए वहाँ पर अगर आपका दस डाउट आ रहा था तो यहाँ पर शायद आपको मुश्किल से एक डाउट आएगा। क्वेश्चन बड़े स्ट्रेट रहते हैं और ये आपका एक स्कोरिंग सब्जेक्ट में आपका शामिल हो सकता है, यहाँ पर आप आउट ऑफ स्कोर कर सकते हो। तो ये कुछ इंट्रोडक्शन था बिजनेस स्टैट्स से रिलेटेड। Thank you ji, thank you so much.